आयकर विभागने गुरुवार को बेनामी संपत्यों पर कारिवाई करते हुए नौ यड़ा में साथ एकड का एक प्लोट जब्द किया। इसकी कीमचार सव करोड रुपए बताई जा रही है। ने इस प्लोट को जब्द करने का आदेश दिया था। आनंद कुमार ने यह संपत्य अवैद्न तरीके से किसी करीबी के नाम पर खरीदी थी। दो साल की जाज के बाद इस बात के पुखता सबूत आयोकर अधिकारियों को मिल चुके हैं। इस से पहले भी आनंद को बेनामी संपत्ती के मामले में नोचस भेजे जा चुके हैं। नियम के मताबिक बेनामी संपत्ती कानून का उलंगहन करने पर साथ साल की सजा और प्रापटी की बाजार कीहमत का 25% जुर्माने का प्रावधान है। मायावती के सत्ता में आने के बाद आनंद की संपत्ती बढ़ती गई आनंद कुमार कभी नो यदा प्राधिकरण में कलर्क हुआ करते थे। मायावती के यूपी के मुख्यमंत्री बनने के बाद उनकी संपत्ती तेजी से बढ़ी। आनंद पर फरजी कंपनी बना कर करोडों उपे कर्ज लेने का आरोब भी लगा था। 2007 में मायावती की स कर कार आने के बाद आनंद ने एक के बाद एक 49 कंपनिया खोली थी।